तो हेलो गाइस, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप स्लो मोशन और Halo Blur और शेक इफेक्ट वीडियो कैसे क्रिएट कर सकते हो। ये tutorial देने वाला हूँ। Let's get start video. तो सबसे पहले जो है गाइस आपने capcut app को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो है गाइस स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आपने जो है न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से अपनी कोई भी सिंपल वीडियो जो है आप सेलेक्ट कर ले और इसे ऐड कर दें। अब जो है गाइस आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो कंप्लीट वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको Halo Blur और यहाँ पर स्लो मोशन वीडियो आप कैसे क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको सैम्पल में दिखाया है। तो आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ, अपने वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करना। ये वाली हमारी सिंपल वीडियो है जो आप देख रहे हैं, ठीक है। आपने इस वीडियो पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर मैं इसे स्प्लिट कर दूंगा। फिर नीचे आपको इस तरीके का इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपने इफेक्ट पर क्लिक कर देना है, वीडियो इफेक्ट पर क्लिक कर देना है। वीडियो इफेक्ट पर क्लिक करने के बाद जो यहाँ पर आपको इस तरीके के इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। आपने बेसिक पर आ जाना है और यहाँ पर Halo Blur पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको रिंग ब्लर इस तरीके से देखने को मिल जाता है, ठीक है गाइस। यहाँ पर आपने फिर वीडियो इफेक्ट पर क्लिक कर देना है, फिर आपने Halo Blur पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर डबल जब आप Halo Blur पर क्लिक करते हो तो आपको वीडियो कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है डबल Halo Blur में। अगर आप सिंगल ही रखना चाहते हो तो इसे डिलीट कर दें। यहाँ पर आपको सिंगल ब्लर इस तरीके से देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर स्लो मोशन की बात हो रही है। अब मैं आपको बताता हूँ स्लो मोशन के बारे में। इसे इस तरीके से इंक्रीज कर लें। आप जो है नेक्स्ट वीडियो का पार्ट जो है गाइस यहाँ पर स्लोमो का है, तो देख सकते हैं ब्लर आपको इस तरीके से वीडियो देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर जो है अब हमें स्लोमो बनाने के लिए आपने क्या करना है, इस वीडियो पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको स्पीड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपने इस पर क्लिक कर देना है और कर्वी पर क्लिक कर देना है। ये टू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कर्वी पर क्लिक कर दें और यहाँ पर जो है आपने कस्टम वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और इस पॉइंट को इस तरीके से जब नीचे करोगे तो ये स्लोमो बन जाएगा और जब आप इसे ऊपर लेकर जाओगे इस पॉइंट को तो वो फास्ट मोशन बन जाएगा, ठीक है। इन पॉइंट पर आप इस तरीके से सेटिंग कर सकते हो। तो ये इसे ओके कर दे। ओके करने के बाद साथ ही आपको हीरो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक कर दे। इस पर क्लिक करने के बाद इसकी और सेटिंग करेंगे हम। एडिट पर क्लिक करने के बाद आपने इन पॉइंट को इस तरीके से तरतीब में सेट कर लेना है, जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। तो इनका मकसद यही होता है कि अगर आप इसे फर्स्ट पर लेकर जाओगे तो वो फास्ट मोशन होगा, अगर आप इसे डाउन लेकर जाओगे तो वो स्लो मोशन होगा। देखिए आपको वीडियो कुछ फास्ट और स्लोमो में इस तरीके से देखने को मिलेगी। मैं आपको प्ले करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। एंडिंग वाला जो वाटर मार्क है इसे डिलीट कर दे ताकि आपकी वीडियो के एंड में ये ना आए, ठीक है गाइस। अब देखिए मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप अपनी वीडियो को स्लोमो क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर उससे पहले हम इसे स्प्लिट करते आएंगे। स्प्लिट करने के बाद जो है गाइस यहाँ पर मैं आपको फ्री में एक शेक इफेक्ट वीडियो एडिटिंग का भी tutorial दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम इसे शेक इफेक्ट में ट्रांजिशन ऐड करेंगे। तो नीचे एनिमेशन पर क्लिक कर दें। यहाँ पर आपको इस तरीके के 3 ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं।
आपने इन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर शेक 1 पर क्लिक करके इसे इस तरीके से इंक्रीज कर लेना है। फिर नेक्स्ट पार्ट पे आ जाएँ, इसी तरीके से फिर शेक 1 और फिर नेक्स्ट पर आ जाए, इसी तरीके से आपने यहाँ पर शेक 3, फिर नेक्स्ट पे आ जाए, इसी तरीके से आपने यहाँ पर शेक 1, फिर आपने नेक्स्ट पे आ जाना है, यहाँ पर इसी तरीके से शेक 1, फिर आपने जो है नेक्स्ट पर आ जाना है, यहाँ पर शेक 3 और फिर आपने जो है इस तरीके से यहाँ पर शेक 3 सेलेक्ट कर लेना है। इसे ओके कर दे। ओके करने के बाद जो है गाइस आपकी वीडियो अब ब्लर, स्लो मोशन और शेक इफेक्ट में क्रिएट हो चुकी है। मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। देखिए गाइस आपको हेलो ब्लर इस तरीके से देखने को मिल जाता है और स्लो मोशन और फास्ट मोशन वीडियो भी आपको इस तरीके से एनिमेशन में देखने को मिल जाती है। अगर आप स्लो मोशन और फास्ट मोशन बनाना चाहते हो अपने तरीके से भी पॉइंट को सेट कर सकते हो। मैंने आपको बता दिया था इन पॉइंट की सेटिंग। अगर नीचे लेकर जाओगे तो वो है जो है स्लो मोशन, अगर फास्ट पर लेके जाओगे तो वो फास्ट मोशन। अगर आप इस पर ऑडियो ऐड करना चाहते हो न्यू तो एक्सट्रैक्ट पर जाकर यहाँ से कोई ऑडियो सेलेक्ट कर लें, आपका ऑडियो यहाँ पर आ चुका है जो आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हो। अब जो है गाइस आपको वीडियो में कोई भी बात समझ ना आए तो पूछ सकते हैं। फर्स्ट के एरो पर क्लिक कर दे, आपकी वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो चुकी है गैलरी में। तो मैं इस तरह की टेक्निकल वीडियो अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye.